गास आज मैं बताने वाल हूँ आप लोगों को कुछ ऐसी कमाल कमाल की वीबसाइट जो आपके बहुत बहुत ज्यादा ही काम आने वाला है जो आपके डेली लाइप को बहुत आसाम बना देगा तो सुरू करते हैं वीडियो भीना कोई डेरी के तो बढ़ते हैं हमारे पहले वेबसाइट की जैसे कभी-कभी क्या होता है कि हमें कहीं से भी unknown number का call आजाता है तो अब हमें उस number की जानकारी नहीं होता तब आप जानकारी प्राप्त करने के लिए true caller का use करते हो उसमें सब डिटेल बता देता है लेकिन सभी लोग true caller का use नहीं करते तो अगर आपके mobile में true caller नहीं है तो आपको क्या करना है तो simply से chrome browser open करना है और आपको search करना है true caller फिर first में जो link आएगा उस पे click कर देना है फिर login login कर लेना बहुत ही असाने login करना login हो जाने के बाद ऐसा interface देखने को मिलेगा simply से search phone number पे tap कर देना है फिर उस unknown number को डाल देना है जिसकी detail आपको चाहिए डाल देने के बाद search पर tap कर देना है फिर उसका पूरा detail आपको दिख जाएगा तो इस प्रकार आप बिना true caller का use करे इस प्रकार unknown number का पता लगा सकते है तो अब दूसरा website है हमारा जैसे आप phone से photo तो click करते ही होंगे तो कभी कभी क्या होता है कि photo first हो जाता है अर्थात photo की quality कम हो जाता है तो आप remaining app से photo की quality बढ़ा सकते हो लेकिन जब यह काम बीना app यूज करे हो सकता है तो हम अपने phone का storage क्यों भरे तो simply से आपको फिर से आ जाना है अपने chrome browser में और search करना है search enhance.io फिर first वाले link पे click कर देना है फिर आपको कुछ as interface देखने को मिलेगा तो simply से आपको नीचे start free वाले option पे click कर देना है इसमें आप एक email से total 10 image की quality बढ़ा सकते हो उसके बाद email बदल देना है फिर आपको फिर से 10 image बनाने के लिए मिल जाएगा तो आपको पहले login करना हो फिर जिस photo का quality आपको बढ़ाना है उसे upload कर देना है upload हो जाने के बाद आपको smart resize वाले option में click कर देना है और फिर नीचे के तिनों option को on कर देना है और इनका percentage आपको 50% कर देना है फिर start processing में click कर देना है फिर थोड़े ही समय के बाद आपको image बनकर आ जाएगा फिर इसे जिना कोई app का use करें और अब बढ़ते हैं हम हमारे तिसरे और लेकिन इससे पहले एक request लोगों से तो मेरा जो mobile है वो low end device है तो अगर मैं ज्यादा लंबा वीडियो को edit करता हूं तो बहुत lag होने लगता है तो मैं दो मिनट से ज्यादा वीडियो editing नहीं कर पाता तो लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जैसरी राम